फ्रेंड्स, ये 300 ग्राम करेले हैं। 300 ग्राम करेलों को हम छोटे छोटे रिंग्स में काटेंगे। उसको जो पूंछ है और माथा जो एंड्स हैं वो हम फेंक देंगे। बीच वाला पार्ट हमें ऐसे रिंग्स चाहिए। तो इस तरह 300 ग्राम करेले छोटे और लें करेले ताकि वो जल्दी पक जाएंगे अचार में। ये फेंक दें, ये जो ऊपर का और नीचे का हिस्सा है ये फेंक दें। एंड्स जो हैं इसकी top and tail end, head and tails काट के फेंक दें। अब हम इसमें एक टेबलस्पून नमक लगाएंगे। नमक को अच्छे से करेलों पे रब करें, मसाज करें करेलों को नमक से। ये देखें, अच्छे से नमक को करेलों पे लगा लें और आधे घंटे के लिए इसे छोड़ दें ताकि करेलों से कड़वा पानी निकल जाए। इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल एक कप, ये गया आधा कप, ये गया दूसरा आधा कप। और इसे अब हम गरम करेंगे, जलाएंगे। जब तक इससे धुआं नहीं निकलता तब तक हम इसको पकाएंगे, जलाएंगे, क्योंकि ये इसका जायका तेज़ होता है, इसको जलाना पड़ता है तभी ये सही हो जाता है तेल। सरसों को तेल को हमेशा जला के ठंडा करके फिर इस्तेमाल करें। ये देखें, इससे धुआं निकल रहा है। अब हम इसकी गैस ऑफ करेंगे और अब हम इसको ठंडा होने देंगे। इससे धुआं निकल रहा है। अब हम करेलों से पानी निचोड़ लेंगे। जो कड़वा पानी है वो करेलों से निचोड़ लें। ये देखें, निचोड़ते जाएं पानी और करेले साइड पे रखते जाएं। फिर आप चाहें तो करेलों को धूप में सुखाएं पानी निचोड़ने के बाद, या पंखे के नीचे सुखाएं, या मैं करूँगी इंस्टेंट मेथड। तो इसे हम फ्राइंग पैन में सुखाएंगे गैस पे। पहले सारे करेलों से पानी निचोड़ लें, जितना पानी आप निचोड़ सकते हैं। ये देखें, मैंने इतना पानी कड़वा निचोड़ा है करेलों से। अब हम फ्राइंग पैन में सिर्फ करेले डालेंगे और कुछ नहीं, और इसे लो फ्लेम पे पाँच से दस मिनट तक सुखा लेंगे, पका लेंगे तो इसका पानी सूख जाएगा। जैसे ही इसका पानी सूख जाएगा फिर हम इसमें दूसरे इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। सौंफ लें, चार tbsp सौंफ, चार चार बड़े चम्मच हैं सौंफ के, एक छोटा चम्मच अजवाइन, एक छोटा चम्मच मेथी दाना, एक छोटा चम्मच जीरा, इसमें डालेंगे डेढ़ बड़ा चम्मच राई, सरसों का पाउडर, ये डेढ़ बड़ा चम्मच है ये। अगर वो नहीं है तो डेढ़ बड़ा चम्मच साबुत राई डाल दें। नमक हस्बे जायका, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च, आधा छोटा चम्मच काला नमक, आधा छोटा चम्मच अदरक पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च। तो इसमें हम ये सारे मसाले डाल देंगे, नमक, लाल मिर्च, हल्दी, काला नमक, ये सारे प्लेट वाले मसाले इसमें डाल दें। ये देखिए मैंने सारे प्लेट वाले मसाले इसमें डाल दिए, प्लेट खाली हो गई। तो अब हम इसको ब्लेंड कर लेंगे, इसका पाउडर बना लेंगे फाइन। तो इसको हम पीस लेते हैं मिक्सी में, तो इसका पाउडर बना लें। करेलों का पानी सूख गया है, अब हम इसमें तेल डालेंगे जो हमने जला के ठंडा किया था तेल, सरसों का तेल। अब हम वो डालेंगे इसमें। ये देखें पूरा डाल दें सरसों का तेल जो हमने जला के ठंडा किया था। अब हम करेलों को पाँच मिनट तक पका लेंगे खुले में ही। अब हम इसमें डालेंगे जो हमने ब्लेंड किया हुआ पाउडर, जो हमने पीसा था, पूरा डाल दें ये पाउडर। और नमक आपको हस्बे जायके डालना है, इसे मिला लें और पाँच मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पे करेलों को पका लें। अगर आपको इंस्टेंट अचार चाहिए तो आप इसको पूरा तेल में पका लें तो आपका इंस्टेंट अचार बन जाएगा। पर अगर आपको दो से तीन दिन बाद चाहिए तो हम इसे थोड़ा पकाएंगे, बाकी हम तीन दिन के बाद पकी हुई अचार खाएंगे। तो थोड़ी देर इसको पकाया, अब हम इसे अब हम इसे ढक देंगे। दस मिनट लो गैस पे पकाएं इसको, दस मिनट तक लो गैस पे ढक के पकाएं। तो ये देखें दस मिनट हो गए हैं। अब हम इसको चूल्हे से हटाते हैं और इसे ठंडा करते हैं अचार को। ये देखें अचार में अब हम इसमें डालेंगे दो टेबलस्पून सिरका, vinegar, वाइट vinegar, और दो टेबलस्पून हम इसमें ला लेंगे नींबू का जूस, lemon juice, दो टेबलस्पून नींबू का रस एंड दो टेबलस्पून सिरका डाल दिया। सबको मिला लें आपस में अच्छे से और इसे थोड़ा ठंडा हो जाने दें। फिर हम इसको जार में भरेंगे। जार जो है वो साफ़ होनी चाहिए और सूखा सूखी होनी चाहिए, बिल्कुल इसमें पानी नहीं होना चाहिए, वरना आपका अचार ख़राब हो जाएगा। और जब भी अचार निकालें तो साफ़ चम्मच, सूखा चम्मच यूज़ करें।
जब हम सारी अचार डाल देंगे जार में तो ये अचार आप तीन दिन धूप में रखें या अंदर रखें, उसके बाद ये आपका अचार बनकर तैयार है खाने के लिए। तो तीन दिन में ये आपका अचार बिल्कुल बनकर तैयार हो जाएगा, क्योंकि हमने करेले को पूरा नहीं पकाया है तो तीन दिन में ये अच्छे से पक जाएगा। Thank you for watching. Please like, share, comment, subscribe. Your views matters a lot. Press bell icon button. Thank you.